All the political parties by the rule of section 13A of Income Tax Act उनको टैक्स में एक्जेम्शन मिलता है एक्जेम्शन अर्थात टैक्स पर छूट मिलती है यह हिंदुस्तान के सम्विधान का प्राउधान है कि उन्हें टैक्स में छूट मिलेगी और इसमें किसी भी पार्टी के साथ 130 विवहार नहीं किया जा सकता है जो विवहार भारतिय जनता पार्टी की साथ होगी वही विवहार कॉंग्रेस के साथ होगा वही त्रिनमूल पार्टी के साथ होगा और दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के साथ भी जो National Political Parties है उनके साथ भी वही विवार होगा आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि Congress Party के साथ जो quote-unquote freeze account वाली विवस्था हुई Congress Party के account के उपर आगात क्यूं हुआ देखी ये विशे होता है Financial Year 2017-18 का जो वित्वर्ष 17-18 था Congress Party का उसका assessment होता है 18-19 में Congress Party ने जो भी आमदनी की जो भी donations उनके पास आये 17-18 में उनको उस पे tax बनता है सुभाविक रूप से तो जो भी tax इत्यादी देना होता है उसका एक deadline होता है आप सभी मित्र और हम सब जो मंच पे बैटे हुए हैं अमुमन सब tax भरते हैं तो tax का deadline और tax का extended deadline इस विशे को हम जानते हैं कि जुलाई के महिने में tax भरने का deadline है तो ये extend होता है और extended date भी एक होता है और extended date तक भी हम tax नहीं भर पाएं तो हमें penalty देना होता है हमें fine देना होता है तो financial year 17-18 का जो assessment बना उसके अनुसार Congress Party को December 31-2018 ये last date था ये deadline थी जब तक उनको अपना tax return भरना था बट Congress could not comply with this Congress Party का प्रथम भूल रहा Congress Party की mistake रही कि extended deadline deadline तो छोड़ दीजिये जो extended deadline होता है उस extended deadline जो की 31 December 2018 था तब तक भी Congress Party tax भर नहीं पाएं वो tax भरी कब वो tax भरती है February 2019 does not comply with the extended deadline it fills its status return for the financial year 2017-18 in February 2019 तो एक कानून तूट जाता है दूसरा एक प्रावधान है एक rule है जो आप सब जानते है पॉलिटिकल पार्टी के लिए बनाई गई है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अपने एकाउंट में बीस हजार रुपे से अधिक cash में donation नहीं ले सकता है मगर Congress Party का financial year 2017-18 का जब assessment 18-19 में हुआ तो उसमें पाया गया कि Congress Party ने इस प्रावधान का भी उलंगन किया है Congress Party has not complied with this rule that no political party can receive donations beyond 20,000 rupees Astonishingly, I don't know why, despite knowing the rules Congress Party had accepted a donation worth 14 lakh rupees Cash में financial year 2017-18 में उन्हें 14 lakh रुपे donation लिया है बिनामी donation जो की rule number 2 तूटता है तो 17-18 financial year में दो प्रावधान को Congress ने तोड़ दिया deadline और extended deadline के अंदर tax returns नहीं भरे और cash में जो deadline और जो लक्षमन रेखा थी उसे कूद करके उन्होंने अधिक पैसे donation ले लिया और exemption rule का 13-A में पस्ट मानना है कि यदि आप इन प्रावधानों को नहीं मानेंगे तो जो exemption का कानून आपको दिया गया है जो प्रावधान exemption का आपको दिया गया है वो facility withdraw कर ली जाएगी तो Congress Party का जो exemption दिया गया था एक political party के नाटे 13-A के अंतरगत that was withdrawn तो स्वभाविक रूप से आप Congress Party क्या कहलाती है तो income tax के nomenclature में Congress Party अब एक association of persons कहलाती है and it would be subjected to normal tax liability एक group of association of people है और एक association of people जब कोई trust इत्यादी इत्यादी चलाते है तो उनका जो tax liability होता है normal tax liability होती है वो normal tax liability के bracket में Congress Party आजाती है